Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं NCRTC Recruitment 2021 के प्रोसेस के बारे में। देखिए, अभी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम लिमिटेड से यानी कि रेलवे प्रोजेक्ट में भी वैकेंसीज निकली है ALP and various various post पर। आपकी लोको ड्राइवर की वैकेंसी, ट्रेन ऑपरेटर की वैकेंसी है, तो वही हुआ ट्रेन ऑपरेटर आपका एएलपी लोको पायलट की ही वैकेंसी है, जिनकी इस भाषा में आपको ट्रेन ऑपरेटर यहाँ पर बोली जाती है। तो बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी है। बेसिकली ये संविदा के आधार पर भर्ती निकली है और अच्छी खासी सैलरी मिलेगी। टोटली रेलवे प्रोजेक्ट होगी, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई कर सकते हैं। इसकी डिटेल्स वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी है। मुद्दा अब ये उठता है कि इसकी फॉर्म फिल को लेकर, क्योंकि ये फॉर्म लिंक ओपन होने वाला था 15 सितंबर 2021 को, आज हो चुका है 17 सितंबर तक। अब इसकी लिंक को काफ़ी बड़ा प्रोसेस में अभी टाइम लगेगा, जिसके कारण इन्होंने एक Official Notification रिलीज़ की गई है और डेट में कुछ सुधार किया एक्सटेंड करके, जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और साथ में मैं इसमें सिलेबस डिस्कस करने वाला हूं, तो जितने भी कैंडिडेट खास करके आईटीआई एंड डिप्लोमा या फिर degree candidate, twelfth pass, tenth pass, जो भी इसमें एलिजिबल है, ये वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको सिलेबस पता चल जाए कि इसका सिलेबस क्या होने वाला है और किस तरह का एग्जाम पैटर्न होगा, तो आराम से आप तैयारी कर सको। क्योंकि रिसेंटली अभी डीएफसीसीएल की एग्जाम डेट आ चुकी है, जिनका भी एग्जाम है success dilip की ओर से बेस्ट ऑफ लक है। होपफुली आपका एग्जाम अच्छा जाए, क्योंकि सुनाया जा रहा है अट्ठाईस सितंबर को ऑलमोस्ट लगभग लगभग एग्जाम्स यहाँ पे होने जा रहा है आपका, तो प्रिपरेशन कीजिए आप ध्यान से। चलिए वीडियो को ये स्टार्ट करते हैं। तो ये रही हमारी Official Notification, और ओल्ड वाली नोटिफिकेशन में बिल्कुल ज़्यादा सुधार किया गया, बस इसको अपडेट करके यहाँ पे रिलीजमेंट एंड रिवाइज नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दी गई है। वैकेंसी टोटली सेम है, रहने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी ऑनलाइन सबमिशन डेट, ये जो अर्लियर यानी कि जो आपकी पहले थी वो 15 सितंबर 2021 को रिलीज़ होती, यानी कि उस दिन से आप इसका जो फॉर्म है आप फिल कर सकते थे। काफ़ी बड़ा उस दिन प्रोसेस रहा गाइस, बहुत उस दिन वेबसाइट ही काम नहीं कर रही थी, हमने बहुत ट्राई किया, हम सोचे कुछ आएगी इसकी रिजल्ट, तो आप जाके इसकी फाइनली रिजल्ट निकली है कि क्या क्या प्रोसेस इन्होंने टेक्निकल के कारण किया हुआ है। क्लोजिंग डेट तो उस समय था तीस सितंबर तक, और tentative of date of exam जो कि last week of October first week of November, यानी कि लगभग अक्टूबर के लास्ट वीक या फिर नवंबर के फर्स्ट वीक में एग्जाम्स आपकी प्रोबेबिलिटी यानी कंफर्म आपकी एग्जाम्स ले ली जाएगी, तो ये आप ज़रूर चेक कर लें। यहाँ पे बताया जा रहा है due to certain technical reason the date of requirement process are revised yes under, जो कि बताया जा रहा है। तो टेक्निकल इशू के कारण यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा था, होपफुली टोटली सर्वर का प्रॉब्लम होगा इनका। अब रिवाइज हो चुकी है 21 सितंबर 2021 को, यानी कि आपको फॉर्म वाली वीडियो मिलेगी success dilip पे 21 सितंबर को। ठीक आज से बिल्कुल तीन दिन बाद आपको यहाँ पर फॉर्म की वीडियो मिल जाएगी, जैसे इसकी लिंक एक्टिवेट हो जाएगी प्रॉपर तरीके से, होपफुली हो जाएगी उस दिन। और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है 6 अक्टूबर 2021 तक, तो कहीं ना कहीं आपको जो है टाइम इस बार ज़्यादा नहीं मिलेगा, ध्यान से देखिएगा तो आराम से या मिल जाता है, लेकिन उतना दिन टाइम नहीं मिलेगा। किसी तरह पंद्रह दिन पहले भी दे रहा था और अभी भी देगा पंद्रह दिन।
तो आराम से पंद्रह दिन में आपको फॉर्म फिल करना है बेसिक पूर्वक, बिना कोई मिस्टेक से, जो कि आपको वीडियो प्रॉपर तरीके से स्टेप बाय स्टेप फिल करके बताई जाएगी। डिटेल्स आप आराम से यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आईटीआई वालों के लिए कौन सी वैकेंसीज है, टेक्नीशियन इलेक्ट्रिशियन की काफ़ी अच्छी पोस्ट पर है, ऐसे ध्यान रखिएगा। अठारह से पच्चीस यहाँ पर एज लिमिट सब बताई गई है। मैं डिटेल्स में डिस्कस कर चुका हूँ। तो आईटीआई वालों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि एज ए एक्सपीरियंस आप ले सकते हो। भले ये डिप्लोमा वालों के लिए भी है, ये बात कमेंट करना डिप्लोमा सर आपने बताया नहीं हमें, सबके लिए आईटीआई डिप्लोमा डिग्री जो भी हो तो वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा अपने अपने हिसाब से। टेस्ट सीरीज लगाइएगा, मॉक टेस्ट, और इसके आधार पे अपनी भी जो भी होगी वो सिलेबस अब हम डिस्कस करते हैं। तो सिलेबस पे मेरी बातों पे ज़रा गौर कीजिएगा, क्योंकि इसमें ऑफिशियल में ऐसा कोई रिलीजमेंट नहीं है, इसको लेकर ज़्यादा परेशानी आपको उठानी जो है बच्चे कमेंट कर रहे हैं और उसको समझ नहीं आ रहा है। बेसिकली इसके प्रीवियस जो एग्जाम्स हुए हैं, I think JEE वगैरह के टोटली एग्जाम्स हो चुके हैं। तो सिलेबस जो आपका डिप्लोमा सबका होगा वो सेम रहेगा, डिप्लोमा और बीटेक वालों का। अदरवाइज इसमें आईटीआई वालों के लिए यहाँ पर मिक्स है। तो आईटीआई वालों का क्या होगा और क्या आपको पढ़ना चाहिए मैं बता देता हूँ। सबसे ज़्यादा यहाँ पे आप अभी आईटीआई कैंडिडेट ध्यान दीजिएगा, उसके बाद मैं डिप्लोमा वालों के लिए बताऊंगा। आज मैं पेज ले लेता हूँ एक, जैसे कि यहाँ पे सब जितने भी आईटीआई कैंडिडेट हैं, सबसे पहला फोकस जो होगा आपका आपका यहाँ पर अपने टेक्निकल ट्रेड पे होना चाहिए। आपका जो भी ट्रेड पे वैकेंसीज है, इलेक्ट्रिशियन, फिटर, देन किसी भी आपकी ब्रांचेस में अप्लाई कर रहे हैं ट्रेड में, तो अपने ट्रेड पे फोकस कीजिए। सबसे पहले ट्रेड को ध्यान से पढ़िए। उसके बाद आपकी एग्जाम्स होगी, इसमें मैथ होने वाली है। मैथ होगी बिल्कुल अर्थमेटिक टाइप का, मैथ ज़्यादा एडवांस नहीं पूछा जाएगा, बिल्कुल अर्थमेटिक और न्यूमेरिकल बेस्ड ज़्यादा होगा। देन जैसे कि आपकी परसेंटेज हो गया, लाभ हानि हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस मतलब, उसके बाद आपके यहाँ पर टाइम एंड वर्क, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद रीजनिंग, रीजनिंग भी आपका यहाँ पर एनालॉजीज वगैरह होगी। रीजनिंग अच्छा अच्छा लेवल का आपका होगा, जैसा कि एलपी लेवल में होता है, मैं बता चुका हूँ। सबसे पहले ट्रेड, देन उसके बाद आपको क्या है मैथ, उसके बाद आपको क्या करना है रीजनिंग, रीजनिंग के बाद आपको क्या पढ़ना है स्टेटिक जीके पढ़ लेना है। स्टेटिक जीके में क्या पढ़ोगे, जैसे कि नदी, बांध, तालाब हो गया, और आपके प्रेजेंट में कौन मुख्यमंत्री, राज्यपाल वगैरह, और कौन सी मैं बताऊं नेशनल पार्क वगैरह, और आपकी जो प्रेजेंट में नाम बदले हुए हैं कुछ करंट अफेयर से रिलेटेड, बिल्कुल इसी से बेसिक से पूछा जाएगा। और एक्स्ट्रा आपको इससे बाहर कुछ भी आईटीआई वालों को नहीं पढ़ना है। सेम आपको डिप्लोमा वालों को, बीटेक वालों को पढ़ना है, लेकिन थोड़ा सा उसमें इंग्लिश ऐड हो जाएगी, आपको इंग्लिश पूछा जाएगा। अब मैं बताता हूँ कि डिप्लोमा वालों और बीटेक वालों को क्या पढ़ना होगा। तो आप भी अपने ब्रांचेस पे फोकस कीजिए, ऑलमोस्ट लगभग सिक्सटी परसेंट आपको ब्रांचेस से पूछे जाने वाले हैं। उसके बाद आपको रीजनिंग्स आने वाली है, रीजनिंग भी बेसिक लेवल ही होगा आपका, ये नहीं कि हाई होगा। उसके बाद आपका होगा रीजनिंग के बाद देन आपकी मैथ भी पूछी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे स्टेटिक आपकी पूछी जाने वाली है। स्टेटिक में जनरल साइंस आपको इसमें मिक्स होगा, बीटेक डिप्लोमा वालों का। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है न्यूमेरिकल बेस्ड भी क्वेश्चन आने वाले हैं। देन एक प्लस होता है कि इंग्लिश भी आपको पूछी जाती है, तो इंग्लिश है नॉर्मल ही रहने वाली है, कोई हार्ड इंग्लिश आपको पूछी नहीं जाएगी। जो कि अगर आप इंजीनियरिंग फील्ड से इंग्लिश थोड़ी बहुत भी नॉलेज है तो आप इसे ग्रामर से पढ़ के आ, जैसे कि आपको एरर क्वेश्चन होंगे और आपकी जो है सिनोनिम एंटोनिम्स आराम से उसे वर्बिकल क्वेश्चन होने वाले आराम से निकाल पाओगे आप। तो जनरली सबसे बड़ा चीज़ है अपनी ट्रेड पे फोकस कीजिए, ट्रेड थ्योरी पे। उसके बाद रीजनिंग मैथ जनरली पढ़ लीजिए, थोड़ी सी करंट अफेयर्स देख लीजिए, आराम से एग्जाम क्वालिफाई आप कर सकते हो। कंपटीशन रहेगी, ध्यान दीजिएगा, कंपटीशन बहुत ही ज़बरदस्त इसमें रहने वाली है, क्योंकि वैकेंसीज कम है, फॉर्म कर फिल करने वाले इसमें लाखों कैंडिडेट होने वाले हैं। तो फिलहाल यही जनरल इन्फॉर्मेशन है सिलेबस के बारे में, ध्यान से आप पढ़िए। होपफुली बेस्ट ऑफ लक है। और पन आपको 21 सितंबर को आ जाना SUCCESS DILIP पे, वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगी फॉर्म फिल की। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।